हेलो गाइस एंड भैंसेस, मैं Suraj Kumar एंड मैंने देखी बॉलीवुड की सबसे बड़ी मैग्नम ओपस की फिल्म का ट्रेलर जिसका नाम है Prithviraj, starring Akshay Kumar and Manushi Chhillar. अब ये फिल्म बेस्ड है सम्राट prithviraj chauhan जी पे एंड uh, ये बहुत ही अच्छी बात है कि हमें ऐसे ऐतिहासिक पे फिल्म देखने को मिल रहा है एंड बॉलीवुड अब ऐसे ऐसे चीज़ों पे फिल्म बना रहे हैं, तो ये बहुत ही अच्छी बात है कि लोग एक फिल्म भी देख लेंगे प्लस इतिहास से वाकिफ़ भी हो जाएंगे, तो ये बहुत ही ज़्यादा प्लस पॉइंट है। बट उससे पहले मैं आप लोगों को बता दूं कि आज Akshay kumar ने इस फिल्म के ट्रेलर के बाद तो ये चीज़ प्रूफ कर दिया कि yes, Akshay Kumar is absolutely brilliant actor. I mean सोचो यार, Akshay kumar अपने फिल्मों में उतना ही एफर्ट डालते हैं जितना एक गवर्नमेंट एम्प्लॉय अपने कामों में डालता है। Akshay kumar खुद सुबह जल्दी उठ जाते हैं, उतना ही जल्दी थिएटर से ऑडियंस भी उठ जा रही है जब वो उनकी फिल्म देखने पहुंच रहे हैं आज के टाइम पे। Akshay kumar अपने पर्सनल लाइफ में full on discipline and dedication रख रहे हैं, लेकिन अपने फिल्म के रोल में कोई भी एंगल का फुल ऑन डेडिकेशन नहीं रखते। Akshay kumar आज के टाइम पे महीने भर में एक एक फिल्म खत्म कर डाल रहे हैं एंड इतनी घाई घाई में फिल्म कर डाल रहे हैं कि ऑडियंस को समझ नहीं आ रहा है कि ये फिल्में कर रहे हैं या फुफू कर रहे हैं। बट एनीवेज, Akshay kumar यार इतने बड़े एक्टर है तो मतलब सही करते रहेंगे। यही चीज यशराज को लगा। Look at the scale man, Yashraj ने करोड़ों रुपए डाले सिनेमेटोग्राफी पे, विजुअल्स पे, वीएफएक्स पे एंड uh, आप सेट्स देख लो, सेट्स भी क्या लग रहे हैं यार, एकदम ढांसू लग रहा है, सब चीज मैग्नम ओपस लग रहा है। लेकिन पूरे यशराज में किसी में भी दम नहीं था कि Akshay kumar से वो कैरेक्टर निकाल के लाए जहां पर वो एक वॉरियर लगे, एक लगे, लेकिन वो बिल्कुल नहीं लग रहे। एंड पूरा यशराज Akshay kumar के सामने फट्टो निकला। मैं मुंह पे बोलता हूं कि भाई साहब आप पूरा पैसा लगा लिए, लेकिन Akshay kumar को पैसा देने के अलावा अगर उनसे वो काम भी निकलवा लिए होते ना, वसूल हो गया होता था। Trust me, Akshay Kumar is just looking bad. मैं बहुत सपोर्ट करता था Akshay kumar को, लेकिन कोई भी एंगल से Akshay kumar एक वॉरियर लग नहीं रहे, ऐसा लग रहा है वो पीछे खड़े सैनिक ही लग रहे। ये मैं टीजर में भी बोला था एंड अभी भी बोल रहा हूँ। कौन से एंगल से हम माने कि यार ये सम्राट prithviraj chauhan जी के कैरेक्टर को यहाँ पर दर्शा रहे, यहाँ पर वो रोल प्ले कर रहे, बिल्कुल नहीं लग रहा। एंड उनके डायलॉग देख लीजिए, अगर वो युद्ध के लिए तैयार है तो कह देना कि मैं भी युद्ध के लिए तैयार हूँ। अरे सर आप ऐसे डायलॉग बोल रहे हैं, ऐसा लग रहा है कि भाई अगर वो वॉचमैन आ गया रहे तो उसको बोल देना मैं छः बजे बिल्डिंग का पानी खोल दूंगा मैं, ऐसा साउंड कर रहे हैं। एंड उसके ऊपर एक और मैं बात बता दूं कि बॉलीवुड का अब हैबिट हो गया कि Sanjay Dutt को यही सारे रोल्स में लेने को लेने को लेने को, तो ये हैबिट हो गया। यहाँ पर भी देख लो Sanjay Dutt को, Sanjay Dutt जितना स्पीड में एक तलवार उठाते हैं ना, उतने में सामने वाला दस चाकू मार के चले जाएगा। यही चीज़ हमने भुज में देखा था। एंड भुज के मेकर्स इतने अनपढ़ थे कि Sanjay Dutt तलवार इतना स्लो उठा रहा है, प्लस उस सीन को भी उन्होंने स्लो मोशन में डाल दिया कि ले भाई आराम से उठा, अरे अंगड़ाई ले रहे हो और सामने सब मारने के लिए खड़े।
ये है एंड यही यहां पर भी चल रहा है। केजीएफ की सबसे अच्छी बात क्या थी कि प्रशांत नील ने ना Sanjay Dutt की वॉइस को ना मॉडिफाई किया था, because Sanjay Dutt जब डायलॉग बोलते हैं ना अभी के टाइम पे वो खरखराता है आवाज। आप देख लो केजीएफ में वो जिस हिसाब से मॉडिफाई किया था ना वो लग रहा था कि भाई ये विलन है। एंड यहां पर देख लो या कोई भी फिल्म में देख लो, यहाँ पर नॉर्मल इंसान भी नहीं लग रहे, यहाँ पर कुछ भी नहीं लग रहे। ही इज जस्ट कि हाँ भाई आपको यही रोल मिला है, आपको कलंक से यही रोल मिल रहा है, वही करते जाओ, बस थोड़ा सा कॉस्ट्यूम चेंज कर लो, कलंक रहे, पानीपत रहे या कोई भी फिल्म रहे, आप यही कैरेक्टर करो, वैसे ही वो करते आ रहे हैं। शॉकिंग बात है यार। एंड ये पूरे फिल्म का सेट्स देख लो, सब चीज़ देख लो, पूरा इंस्पायर्ड है संजय लीला भंसाली से। लेकिन संजय लीला भंसाली की खास बात थी, वो बंदा अपने सेट्स, अपने स्क्रिप्ट, अपने कॉस्ट्यूम सारे चीज़ पे ध्यान लगाता है, लेकिन वो बंदा सपोर्टिंग एक्टर से भी वैसे जानदार एक्टिंग निकाल के लाता है कि वो कैरेक्टर आइकॉनिक हो जाता है। लेकिन यहां पर देख लो, क्या बोलूं यार। एंड कास्टिंग Manushi Chhillar, अरे वो सच में चिल्लर ही लग रहे हैं यार। एंड वो डायलॉग कैसा बोल रही है, विजय भाव, अरे वो ऐसा साउंड कर रहा है, ऐसा लग रहा है कि एक वड़ा पाव लाओ सूखी चटनी के साथ, ऐसा साउंड कर रहा है। She is not at all shining and उनके डायलॉग्स कितने भी ताकतवर दे दो वो बोल ही नहीं पा रहे, डायलॉग्स उनके बोलने का अलग ही निकल जा रहा है। ऐसा लग रहा है वो कोई प्राइवेट बैंक में एक लेडी को बिठाया है कि आप यहाँ पर चेक डिपॉजिट किए हो ना तो वो काउंटर पे जाओ, फॉर्म मिलेगा, वो भी देख लेना आप, ऐसा बात कर रहे वो। इतनी बड़ी फिल्म है एंड क्या कर रहे हैं ये लोग यार। एंड कितने लोग अभी एग्री करेंगे नहीं तो भाई ये क्या नेगेटिव पॉइंट्स बोल रहे हैं भाई, ये है। एंड मार्क माय वर्ड्स, अब जब ये फिल्म आएगी ना ये क-, यही चीज निकलेगा, देखना कि परफॉर्मेंस इज टू बैड, ये लिख के ले लेना। एंड Manushi Chhillar को डायलॉग्स दिए वो भी आपको, अ, दीपिका पादुकोण फ्रॉम, अ, बाजीराव मस्तानी एंड पद्मावत की याद दिला दे। वो डायलॉग बोलती है ना, जो रिश्ता, अ, गंगा और पवित्रता का है, जो रिश्ता यामी गौतम और फेयर एंड लवली का है, जो रिश्ता, अ, रोहित शर्मा और विराट कोहली का एक ओवर में आउट होने का है आईपीएल में, जो रिश्ता Akshay Kumar और एक महीने में फिल्म करने का है। तो वो डायलॉग्स अच्छे, but the way she is saying is बहुत ही डल, बहुत ही डल। क्या बोलूँ यार मैं, मतलब कितना बड़ा फिल्म है ये एंड थोड़ा तो सीरियसनेस रहता था। एंड बिलीव मी ये यशराज की फिल्म है, पता नहीं ये सच आप लोगों को कौन बोलेगा क्या नहीं बोलेगा। पीपल विल से कि यस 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 बहुत अच्छा ट्रेलर है, बहुत अच्छा ट्रेलर है, but to be very honest this is the mistake, this is the mistake. If you present such a big film and you put very less efforts in the character, देख लो फिर क्या ही नतीजा निकलता है। So overall the trailer looks fantastic in cinematography, VFX, visuals, plus वो जो गाना है हरि हर हरि हर हरि हर शंकर एहसान लॉय का, वो मेरे को गूज़बम्प्स दे दिया ओरिजिनली वो। तो ये सारे चीजों में परफेक्ट है, but Akshay Kumar and Manushi Chhillar शब्द नहीं है मेरे पास। एनीवेज, अगर, अ, ये ट्रेलर रिव्यू अच्छा लगे तो प्लीज सब्सक्राइब कर देना। देखो यार सब्सक्राइब कर दो यार, ताकि मैं फटाफट और भी वीडियोस लाऊं। एंड, uh, आप लोगों को मालूम है जो लगता है वही मैं बोलता हूँ, तो प्लीज़ उस लगने के लिए आप भी सब्सक्राइब लगा दो यार, लगा दो, इतना भी भाव मत खाओ। मिलते हैं अगले वीडियो में, till then goodbye, take care, God bless all. अगर आप लोगों को ट्रेलर अच्छा लगे या नहीं लगे तो आप भी कमेंट करके बताइए कि आप लोगों को कैसा लगे। मिलते हैं अगले वीडियो में, बाय।